mangolia mein circus. मंगोलियाई circus का स्कूल, जो कभी एक गौरवशाली इमारत हुआ करता था, आज ढहने के कगार पर है। टूटी हुई दीवारें, फफूंदी लगी छत और स्टेज की लकड़ी के फ्रेमों में बसी दशकों की बासी गंध। बेतहाशा ठंड में कुछ युवा कलाबाज हवा में छलांगें लगाने का अभ्यास कर रहे हैं और हर नाकामयाब कोशिश पर कपड़ों से धूल झाड़ते हुए क्रूर कोच की डांट सहन कर रहे हैं। बाहर कच्ची सड़क पर एक ग्यारह और एक तेरह साल की लड़कियों का जोड़ा गंदे पानी के गड्ढों के चारों ओर हाथ और पैर के पंजों के बल उल्टा चलने की कोशिश कर रहा है। तिरासी साल पुराने इस मंगोलियाई circus स्कूल की इमारत उन कुछ एक जगहों में से है, जहां पेशेवर व नवागंतुक कलाबाज्ञ अभ्यास कर सकते हैं। सरकारी सहायता की कमी और प्रशिक्षण सुविधाओं के अभावों के बावजूद यहां आने वाले युवाओं का जज्बा बताता है कि आखिर क्यों मंगोलिया दुनिया के सबसे महान circus कलाकारों का घर रहा है। मंगोलिया एक विरल आबादी वाला करीब अलास्का के आकार का देश है। यहाँ के सर्कसों से ढेरों प्रतिभाओं के समाप्त होने और विदेश जाने की पूरी कहानी शुरू होती है। 1931 में रूसी कलाकारों का एक दल मंगोलिया आया। फिर 1940 में मंगोलियाई कलाकारों के दलों ने रूस जाकर प्रशिक्षण लिया और मंगोलिया के पहले circus की नींव रखी। 1971 में समाजवादी रोमानिया की मदद से मंगोलिया आधुनिक circus का केंद्र बना। एक विकासशील देश के लिए circus लोगों के मनोरंजन के साथ पूंजी जुटाने का भी साधन था। 1990 में लोकतांत्रिक क्रांति के जरिए मंगोलिया में सरकारी नियंत्रण घटा, जिससे circus चलाना हाथी पालने जैसा हो गया था। तब एक मशहूर सुमो पहलवान ने circus को खरीदा, लेकिन वह भी मंगोलिया की इस पुरातन परंपरा को पुनर्जीवित करने के वादे पर खरा नहीं उतर पाया। एक पूर्व कलाबाज और वर्तमान में circus का प्रबंधक गेरेलबातर युंडेन कहते हैं, उत्तरी अमेरिका और यूरोप के सर्कसों में करीब 1300 मंगोलियाई कलाकार काम कर रहे हैं। हमें पूरी दुनिया प्यार करती है, लेकिन अपने ही देश में हमें सुविधाएं नहीं मिल पाती। गिनीज बुक में शामिल एक मंगोलियाई कलाकार सुश्री सत्सराल कहती हैं, मंगोलियाई circus स्कूल की इमारत में पानी और रोशनी तक नहीं है, यहाँ बच्चों का रहना खतरनाक है। वह कहती हैं, मैं अपने देश के बच्चों को करतब सिखाना चाहती हूँ, पर सिखाने के लिए जाऊँ कहाँ?